Hello Friend's, अगर आप अपने कॉमर्शियल वाहन की टैक्स की डिटेल्स जानना चाहते हैं या फिर आप कोई भी सेकंड हैंड कॉमर्शियल वाहन खरीदते हैं उसकी टैक्स की डिटेल्स जानना चाहते हैं कि उस पर कितना टैक्स है, तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप सिर्फ Registration number से कॉमर्शियल वाहन की टैक्स की डिटेल्स कैसे पता कर सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। साथ ही इस चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। किसी भी कॉमर्शियल वाहन का road tax देखने के लिए सबसे पहले हम क्रोम ब्राउजर को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद गूगल सर्च बार में टाइप करेंगे परिवहन। टाइप करने के बाद सर्च करेंगे। अब आपके सामने पहले नंबर की वेबसाइट आ जाएगी parivahan dot G O V dot in, इस पर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा और परिवहन विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे और इस पेज का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस पर क्लिक करके आप डायरेक्टली इस पेज पर आ सकते हैं। यहाँ पर हम नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है अदर सर्विसेज। इसके नीचे आपको एक बटन देखने को मिल जाता है मोर का, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको एक सेक्शन देखने को मिल जाता है कोर सर्विस। इसके नीचे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर हम नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है टैक्स एंड फी। इसके नीचे आपको एक बटन मिल जाएगा मोर डिटेल्स का, इस पर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने इस तरीके का पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है सिलेक्ट स्टेट। जो भी आपकी स्टेट है वो यहाँ से चूज कर लेंगे। स्टेट चूज करने के बाद थोड़ी देर वेट करेंगे। अब आपके सामने इस तरीके का पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं choose option the able services. इसके नीचे आपको ऑप्शन मिल जाता है सिलेक्ट आरटीओ। जो भी आपकी आरटीओ ऑफिस है यहाँ से वो सिलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, अगर आपने अपना कॉमर्शियल वाहन किसी अदर आरटीओ में ट्रांसफ़र करा लिया है तो जहाँ पर ट्रांसफ़र कराया उस आरटीओ को सिलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं अपने आरटीओ को सिलेक्ट कर लेता हूँ। आरटीओ सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपको बटन देखने को मिल जाता है प्रोसीड का, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको एक सेक्शन देखने को मिल जाता है ऑनलाइन सर्विसेज। इसके नीचे आपको फर्स्ट ऑप्शन देखने को मिल जाता है पे और टैक्स, इस पर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है व्हीकल्स Registration number। आप जिस भी कॉमर्शियल वाहन का टैक्स देखना चाहते हैं उसका Registration number टाइप करेंगे। टाइप करने के बाद वेरीफाई डिटेल्स पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने वाहन का Registration number टाइप कर लिया। वेरीफाई डिटेल्स के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही नीचे आपको ऑप्शन जाता है mobile number of vehicles owner. यहाँ पर आप कोई भी मोबाइल नंबर टाइप करेंगे जो आपके पास अवेलेबल है। टाइप करने के बाद जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जनरेट ओटीपी पे क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का पॉपअप आ जाएगा। यहाँ पर आपको एक क्रॉस का बटन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही जो भी आपने मोबाइल नंबर टाइप किया था उस पर ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे टाइप करेंगे। ओटीपी टाइप करने के बाद नीचे आपको ऑप्शन जाता है सबमिट का, इस पर क्लिक करेंगे।
अब आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर वाहन का Registration number देख सकते हैं। इसके नीचे आपको मिल जाता है लेटेस्ट टैक्स डिटेल्स, यहाँ पर टैक्स की डिटेल्स देखने को मिल जाती है। नीचे आप देख सकते हैं टैक्स अप टू, यानी कि इनका टैक्स कब तक भरा हुआ है। इसके साइड में आपको मिल जाता है रिसिप्ट डेट, यानी कि इसकी रिसिप्ट डेट देख सकते हैं। इसके साइड में अमाउंट देख सकते हैं, यानी कि कितना अमाउंट है। इसके साइड में आप देख सकते हैं फाइन, यानी कि इस अमाउंट पर कितना फाइन है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। इसके साइड में आपको मिल जाता है टैक्स क्लियर अप टू, यानी कि कब तक टैक्स क्लियर है उसकी डेट यहाँ से देख सकते हैं। और डिटेल्स जानने के लिए नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर परमिट डिटेल्स देख सकते हैं। नीचे मिल जाता है आपको टैक्स डिटेल्स। आप जितनी भी ईयर की टैक्स डिटेल्स जानना चाहते हैं यहाँ पर ईयर टाइप करेंगे। टाइप करने के बाद रिफ्रेश टैक्स डिटेल्स पर क्लिक करेंगे। इसके नीचे आपको मिल जाता है टैक्स मोड। अगर आप जितनी भी ईयर का टैक्स देखना चाहते हो तो सिलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अगर आप यहाँ से ईयरली का देखना चाहते हो तो ईयरली पे क्लिक करेंगे। अगर आप क्वार्टरली का देखना चाहते हैं तो क्वार्टरली पे क्लिक करेंगे। अगर आप लाइफ टाइम का देखना चाहते हैं तो लाइफ टाइम पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर मैं क्वार्टरली पे क्लिक करके दिखा देता हूँ। अब टैक्स देखने के लिए हम साइड में स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ से वाहन का टैक्स देख सकते हैं, यानी कि टोटल टैक्स छः हज़ार पचास रुपये है। और जानने के लिए नीचे आपको ऑप्शन जाता है नाउ और प्रीवियस टैक्स डिटेल्स, यानी कि अब तक की टैक्स डिटेल्स जानना चाहते हो तो इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके का पेज आ जाएगा। यहाँ से आपने जब भी टैक्स जमा किया उसकी डेट देख सकते हैं और किस महीने में जमा किया उसकी डेट देख सकते हैं और कितना टैक्स है वो टैक्स देख सकते हैं, उस पर पेनल्टी कितनी लगी है वो देख सकते हैं। बैक आने के लिए ऊपर की ओर क्रॉस का बटन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे और इसके नीचे आपको ऑप्शन जाता है ऑनर व्हीकल्स टैक्स डिटेल्स। अगर आप ऑनर की डिटेल्स देखना चाहते हैं तो उस पर क्लिक करके ऑनर की डिटेल्स देख सकते हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हैं ऑनर का नाम देख सकते हैं और जो भी ऑनर्स की डिटेल्स है पूरी आप यहाँ से देख सकते हैं। और सबसे नीचे आपको ऑप्शन जाता है पेमेंट्स का। अगर आप अपने वाहन का टैक्स पे करना चाहते हैं तो पेमेंट्स पे क्लिक करके टैक्स को पे कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप किसी भी कॉमर्शियल वाहन की टैक्स डिटेल्स देख सकते हैं और उसका पेमेंट भी कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही टेक्निकल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।